श्रीमान कहानी ध्यान से सुनना, हमारे साथ भी कई बार ऐसा ही होता है। एक छोटा बच्चा गार्डन में खेल रहा था और खेलते खेलते उसने एक बटरफ्लाई देखी और बटरफ्लाई को देखकर वो मोहित हो गया। वो उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागने लगा। वो उसके साथ खेलना चाहता था, इसके लिए उसको पकड़ने के लिए उसके पीछे भागा, दौड़ा। कई बार तो वो दौड़ते भागते गिर जाता, फिर से उठता और फिर से उसे पकड़ने के लिए दौड़ता। आखिर में उसने बटरफ्लाई को पकड़ लिया और पकड़ के उसके साथ खेल रहा था तो उसके नाजुक हाथों से बटरफ्लाई के कोमल पंख टूट गए और बटरफ्लाई के जीवन का अंत हो गया। ये देखकर वो दुखी हुआ कि जिस बटरफ्लाई के साथ वो खेलना चाहता था वो अब मर चुकी है, तो रोने लगा। जब वो रोने लगा तो उसे रोते हुए देखकर उसकी माँ उसके पास आई। माँ ने कहा कि बेटा, तुमने बटरफ्लाई को पकड़ने के लिए जो तरीका अपनाया वो तरीका गलत था। तुम बटरफ्लाई को पकड़ने की बजाय कुछ और भी कर सकते थे तो तुम्हें ज़्यादा खुशी मिलती। तो बच्चे ने कहा कि माँ, मैं क्या कर सकता था? तो माँ ने समझाया कि बेटा, इस बटरफ्लाई को पकड़ने के लिए तुम दौड़े, भागे, कई बार गिरे, फिर उठकर भागे। तुमने संघर्ष किया, वो संघर्ष बेकार गया, तुम्हारी मेहनत बेकार गई, तुम्हारा समय बेकार गया। ये बटरफ्लाई जो है वो फूलों को देखकर आकर्षित होती है। तुम यदि बटरफ्लाई को पकड़ने की बजाय कुछ ऐसे पेड़ पौधे लगाओ जिस पे बहुत सारे फूल आते हो, तो उन फूलों को देखकर कई सारी बटरफ्लाई आएगी और बटरफ्लाई के साथ साथ कई सारे सुंदर सुंदर पक्षी आएंगे, गिलहरी आएगी। हम किसी को कष्ट पहुंचाकर, दुख पहुंचाकर कभी भी खुश नहीं हो सकते। हम हमेशा खुशियां बांट कर ही खुश हो सकते हैं। यदि हम हमारा समय और हमारा संघर्ष सही जगह इन्वेस्ट करें तो उसका रिटर्न भी हमें बहुत जल्दी मिलेगा और अधिक मिलेगा। राधे राधे।